आपके बिस दुर्मालिक दिस वीक एर फ्री स्कूल सीनी ओनलाइन प्लास युश्वासर रिस बैप बच्चों हम लोग हिंदी लिट्रेचर की पाठ चार करने आरे हैं सफानी का महत्व यह लया पाठ का लाम बच्चों इससे पहरे आपके रिनापिस से बहुत सारी अभ्यास यह बच्चों आपने किताब निकाल लेंगे पेश नमबर 15 15 गर गर नमबर अभ्यास सही कथन पर सही वह गलत पर गलत का चिन लगाएंगे पहना प्रश्ण साथविक को विद्याने जाने के लिए देर हो रही थी जी हाँ साथविक को तो देर हो रहती तो हम लोग सही का चिन लगाएंगे नमबर टू बिना हात धोए, खाना खाने से हमारा पेट साफ रहता है ये वागी looks like, तो बिदुल गलत है बिना हात धोए, खाने से हमारा पेट में किटानू आजाते हैं न ये हम गलत का चिन लगाएंगे Number Three, हमें कभी-कभी नहाना चाहिए कभी-कभी आप नहाते हैं या हरोज नहाते हैं आप तो प्रति दिन नहाते हैं गलत का चिल लगाएए नमब फोर जो बच्चे दातों पर ब्रश नहीं करते उनके दात मस्बूत रहते हैं कैगे वाग क्या सही है बिल्कुल नहीं यह तो गलत है हमें रेगूलर प्रति दिन ब्रश करना चाहिए प्रति दिन अधर आप दो बर ब्रश करेंगे सुबह और सोने से पहले रात को तो आपकी दात और बसोरे स्वस रहने यानि कि यह वाग्य तो गलत है गलत का चिल लगाएए पाच्वा देख लेते हैं नाखुनों के बढ़ने पर उन्हें काट देना चाहिए बिल्कुल यह कथन सही है सही गाचे लगाएए बच्चों आए हमें देखते हैं नेक्स्ट अभ्यास नेमनिखित प्रश्नों के उत्तर दीजे पेश नमबर 16 पहला प्रश्न बिना हाथ धोय खाना खाने से क्या होता है आए इसको उत्तर देख लेते हैं बिना हाथ धोय खाना खाने से किटाडू हमारी पेट में चले जाते हैं दुबाना दोर आते हैं बिना हाथ धोय खाना खाने से किटाडू हमारी पेट में चले जाते हैं यह हैं आपको उत्र आपको इस उत्र को लिखेंगे साफ साफ, दूसरा प्रशन देख लेते हैं, यदी हम रोजाना स्नार नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, आए इस उत्र देख लेते हैं, यदि हम रोजानास्ना नहीं करेंगे तो हमें त्वच्छा की रोब हो सकती है अगर हम रोजानास्ना नहीं करेंगे तो हमाने त्वच्छा में क्या हो जाएगी किटागू हो जाएगी वो किटागू से हम दिमार भी पढ़ सकते हैं यदि हम रोजालास्तान नहीं करेंगे तो हमें त्वच्छा की रोब हो सकती है बच्चों यहां तक की अभ्यास को आप अपने हिंदी होंगो कॉपे पे कंफ्लीट करेंगे और लर्ण करेंगे याद करेंगे बागी के बच्चे दो प्रश्चों उतर और कुछ अभ्यास काने में अदर बच्चे होंगे तो हम दो नेक्स क्लास में करेंगे टेल रें टेक केर बाई